वेलकम बच्चों, अभ्यास 4c को हम सॉल्व कर चुके हैं। आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक है दंड आरेख। क्या टॉपिक है बच्चों हमारा? दंड आरेख यानी बार ग्राफ। अब देखिए पिक्टोग्राफ क्या था, जब हम पिक्चर से प्रदर्शित कर रहे थे। दंड आरेख का मतलब क्या है बच्चों, जब हम डंडे के रूप में यानी एक बार के रूप में इसको प्रदर्शित करेंगे आंकड़ों को, तो उसको हम कहेंगे दंड आरेख। चलिए पढ़ते हैं। आंकड़ों को चित्रारेख द्वारा निरूपित करने में समय अधिक लगता है। हमने बना के देखा ना कितना टाइम लगा एक एक फ्लावर बनाने में, और उसे बनाने में कठिनाई भी होती है। अब कुछ बच्चों की आर्ट अच्छी नहीं है तो मेरी भी अच्छी नहीं है, तो फिर वो बनाने में प्रॉब्लम तो आ जाती है बच्चों ना। तो चलिए इसके आगे देखते हैं। इसके अतिरिक्त आकर्षक चित्र बनाना भी कठिन कार्य है। अभी मैंने बोला कि मेरी भी ड्राइंग अच्छी नहीं है। अतः आंकड़ों को निरूपित करने के लिए कोई अन्य चित्रीय विधि प्रयोग कर सकते हैं। तो क्यों ना हम कोई दूसरा मेथड निकालें। प्रतीक चित्रों के स्थान पर एक अन्य विधि में दंडारेख का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे? डंडे का। दंडारेख में एक समान चौड़ाई के क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर दंड खींचे जाते हैं। देखिए बच्चों, अगर हमने इस तरह से बॉक्स बनाया तो इसको हम बोलेंगे क्षैतिज, और अगर हमने इस तरह से बॉक्स बनाया तो इसको हम बोलेंगे ऊर्ध्वाधर। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। तो इसको हम हटा देते हैं पहले। हाँ चलिए आगे पढ़ते हैं। जिनके बीच की दूरी समान रखी जाती है, मतलब उनके बीच में जो दूरी है वो समान होनी चाहिए। इस प्रकार खींचे गए प्रत्येक दंड की लंबाई दी हुई संख्या को निरूपित करती है। आंकड़ों को प्रस्तुत करने का यह चित्रीय निरूपण दंड आरेख या बार डायग्राम या दंड आलेख बार ग्राफ कहलाता है। अब देखिए आरेख लिखा है तो डायग्राम बोलेंगे, आलेख लिखा है तो ग्राफ बोलेंगे, है दोनों सेम टू सेम बच्चों। अब हम सीखेंगे दंड आरेख खींचना। इसके लिए हम एक उदाहरण लेंगे। कक्षा छह के छह विद्यार्थियों द्वारा पूर्णांक 600 में प्राप्त किए गए कुल अंकों को दर्शाते हैं। इन्हें एक दंड आरेख द्वारा निरूपित कीजिए। शिक्षार्थी हैं अमिता, नमिता, दीप्ति, अजय, अमर, नाजिया और प्राप्तांक हैं इनके 450, 300, 400, 350, 500 और 550। अभ्यास पुस्तिका पर समकोण पर काटती हुई एक क्षैतिज रेखा ओ एक्स और ऊर्ध्वाधर रेखा ओ वाई खींचिए। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐसे एक यहाँ पे इधर खींचनी है और इस पे 90 डिग्री का काटते हुए एक रेखा इधर खींचनी, ठीक है। और इसको नाम दे देना है यहाँ पे ओ एक्स और इसको दे देंगे ओ वाई। चलिए नेक्स्ट हमसे क्या कह रहा है, नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि ओ एक्स पर शिक्षार्थियों के नाम अंकित कीजिए और ओ वाई पे प्राप्त अंक को। यदि हम एक सेंटीमीटर बराबर दस अंक को निरूपित करेंगे तो दंड आरेख अभ्यास पुस्तिका पर नहीं खींचा जाएगा। अतः उपयुक्त पैमाने के लिए ऊर्ध्वाधर अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर सौ अंक को रखेंगे। तो पैमाना हमारा वाई अक्ष पर क्या होगा? एक सेंटीमीटर बराबर सौ अंक। तो पहले हम कॉलम खींच लेंगे, देखिए इस तरह से खींचेंगे बच्चों। यहाँ पे हम एक एक सेंटीमीटर पे इस तरह से खींच लेंगे, इस तरह से निशान लगा लेंगे स्केल से और वहां पे नंबर दे देंगे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, छह सौ, सात सौ, जहां तक हमारा गया है तो छह सौ तक गया, हम केवल छह सौ तक भी खींच सकते हैं, लेकिन एक आप एक्स्ट्रा लेके चलिए। यहाँ पर हम क्या करेंगे, बराबर दूरी पर निशान लगाकर हमें इस तरह से यहाँ पे भी हम बराबर बराबर दूरी पर निशान इस तरह से लगा लेंगे बच्चों। पहले हम निशान लगा लेंगे। अब देखिए क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए कि आंकड़े में शिक्षार्थियों को ऊर्ध्वाधर अक्ष पर प्राप्त अंकों को क्षैतिज दिशा में अंकित कर कर दंड क्षैतिज दिशा में खींचकर भी निरूपित किया जा सकता, परंतु सामान्यतः ऊर्ध्वाधर दंड अधिक पसंद किए जाते हैं। मतलब ज्यादातर हमको खड़े में देखना पसंद रहता है बच्चों। तो हम क्या करेंगे, देखिए अब अमिता को मिले थे साढ़े चार सौ अंक, तो हम साढ़े चार सौ के सामने इस तरह निशान, कलर चेंज कर लेती हूँ, इस तरह निशान लगाएंगे और उसके बाद उसको स्केल से इस तरह मिलाते हुए नीचे तक खींच देंगे। नमिता को 300, तो हम 300 पे लगाएंगे और इस तरह एक कॉलम बॉक्स बना देंगे। उसके बाद से दीप्ति को कितने मिले थे 400, तो हम यहाँ 400 पे लगाएंगे और उसको इस तरह से खींच देंगे। फिर अजय को साढ़े तीन सौ, तो हम इस तरह से खींच देंगे। फिर आपके अमर को 500, तो इस तरह से अमर का बॉक्स हमारा बन जाएगा। फिर साढ़े पांच सौ नाजिया को मिले थे और हम नाजिया का भी इस तरह से कॉलम बना देंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमारा पिक्टोग्राफ जो है बच्चों वो तैयार हो जाएगा। अब इसी को हम क्षैतिज भी खींच सकते थे। इसके लिए क्या करना था, हमको ओ एक्स पे जो है वो नंबर्स को दिखाना था और ओ वाई पे छात्रों को। और ये कॉलम इस तरह से खींचते कि यहाँ पे हम देखते कि अमिता के साढ़े चार सौ हैं तो हम यहाँ पे खींचते, उसके बाद यहाँ पे इस तरह से मिलाते। सेम वही चीज हम इस तरह से भी खींच सकते हैं। पर ज्यादा हमारा किसको पसंद किया जाता है बच्चों, ज्यादा हमारा इस वाले को पसंद किया जाता है। इस प्रकार हमने देखा कि दंड आरेख सांख्यिकी आंकड़ों का एक आधार रेखा पर समान दूरी में बने बराबर चौड़ाई वाले क्षैतिज अथवा ऊर्ध्वाधर दंडों द्वारा चित्र में निरूपण है।
प्रत्येक दंड की ऊंचाई या लंबाई किसी उपयुक्त पैमाने पर केवल एक सांख्यिकी आंकड़े का मान निरूपित करती है। मतलब कि ये जो हमारी ऊंचाई है, देखिए यहाँ पे अगर है तो ये किसको बता रहा है? 400 को। जी, कक्षा में छात्रों के साथ चर्चा कीजिए और किसी खेल, अनाज की पैदावार या साक्षरता दर के आंकड़े प्राप्त कीजिए और आंकड़ों से सारणियाँ बनाकर उन्हें दंड आरेख के रूप में प्रदर्शित कीजिए। तो ये एक्टिविटी है बच्चों, ये आपको अपने क्लास में करनी है। ध्यान क्या देना है बच्चों? दंड आरेख खींचते समय निम्नलिखित नियमों को ध्यान में रखना चाहिए। दंड आरेख की विषय वस्तु को ग्राफ के ऊपर एक शीर्षक के रूप में लिखना चाहिए। आप ऊपर भी लिख सकते हैं, आप नीचे भी लिख सकते हैं। ग्राफ में पैमाना अवश्य लिखना चाहिए, तो ग्राफ पे आपको पैमाना लिखना है। पैमाना ऐसा होना चाहिए जिससे आकार ना तो बहुत बड़ा हो और ना ही इतना छोटा कि चित्र की स्पष्टता नष्ट हो जाए। मतलब इतना छोटा भी पैमाना नहीं लेना है कि इतना बड़ा बड़ा आपका बॉक्स बने और इतना बड़ा भी नहीं लेना है कि आपके पेज में ना अटे। तो एक एवरेज लेना है। तो ये आपको कैसे पता चलेगा बच्चों? ये आपको प्रैक्टिस से पता चलेगा। जितना ज्यादा आप बनाएँगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी कॉपी में कितनी जगह है और आप कितना लगभग पैमाना ले सकते हैं। सभी दंडों की चौड़ाई बराबर होनी चाहिए। अब चौड़ाई जो है वो बराबर होनी चाहिए। मैंने बताया ना कि स्केल से आप वहां पे भी निशान लगा लें और बराबर बराबर डिस्टेंस पर एक एक कॉलम छोड़ छोड़कर आप बना सकते हैं। आगे हम देखेंगे कि कॉलम छोड़ने की भी जरूरत नहीं है, आप सटा के भी बना सकते हैं। दंडों के बीच की दूरी समान होनी चाहिए। तो दंडों के जो बीच की दूरी है वो हमेशा समान होनी चाहिए बच्चों। प्रत्येक दंड एक ही आधार पर होना चाहिए। अब ये है कि मतलब ये नहीं कि एक डंडा हमने ऐसे बनाया और दूसरा वाला जो है ओ वाई पे बना दिया, नहीं, सब इसी पे होने चाहिए, ओ एक्स पे ही होने चाहिए सारे के सारे। दंड आरेख की व्याख्या। आइए एक रेडीमेड कपड़ों की दुकान में सोमवार से शनिवार तक कमीज की बिक्री का अध्ययन करें। नीचे दिए दंड आरेख में कमीज की बिक्री दर्शाई गई है। एक इकाई बॉक्स मतलब पांच कमीजें। तो यहाँ पे बच्चों देखिए आपको दिख रहा है सोम, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि। अब यहाँ पे हमें ग्राफ दिख रहा है कि और इधर के बेची गई कमीजों की संख्या है। तो अब हमें इसको देखकर केवल कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। कह रहा है किस दिन अधिकतम कमीजें बेची गई? तो आप देखिए कि सबसे अधिक किस दिन बेची गई हैं? शनिवार को। किस दिन बेची गई हैं? शनिवार को। फिर नेक्स्ट पूछ रहा है किस दिन न्यूनतम बेची गई हैं? किस दिन न्यूनतम संख्या में कमीजें बेची गई हैं? तो न्यूनतम देखिए आपको दिख रहा है यहाँ पे कि मंगलवार को जो है वो न्यूनतम बेची गई है। फिर नेक्स्ट कह रहा है कि बृहस्पतिवार को कितनी कमीजें बेची गई? तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं बच्चों की कुल साठ कमीजें बेची गई।
जब आंकड़ों में संख्याएँ बड़ी हों तो एक अलग पैमाने की आवश्यकता पड़ती है। ये संख्या करोड़ों में है, अतः एक उपयुक्त पैमाना चुनना होगा, जैसे एक इकाई बराबर दस करोड़ जनसंख्या। तो हमको चुनना पड़ेगा, थोड़ा पैमाना जो है वो बड़ा लेना पड़ेगा। दंड आरेख को पढ़ना, अब हमें दंड आरेख को पढ़ना भी आना चाहिए। किसी दंड आरेख को पढ़ने के लिए कुछ बिंदुओं पर पूरी सावधानी से विशेष ध्यान देना होगा। उदाहरण के लिए चित्र चार के दंड आरेख को पढ़ने पर हम पाते हैं कि दंड आरेख किसी सप्ताह में सोमवार से शनिवार तक कमीजों की बिक्री की संख्या दिखाता है। तो ये हमें कहाँ से पता चलेगा बच्चों? ये देखिए यहाँ पे ये टाइटल लिखा हुआ है, बेची गई कमीजों की संख्या, और इधर दिन लिखा हुआ है। तो इसको देख के हम बता सकते हैं कि एक सप्ताह के हर दिन में कितनी कमीजें बेची गई हैं, ये ये आंकड़ा हमें बता रहा है। दिन सोमवार से शनिवार तक एक क्षैतिज रेखा पर दिखाए गए हैं और एक उपयुक्त पैमाना मानकर कमीजों की बिक्री ऊर्ध्वाधर रेखा पर दिखाई गई है। किसी दंड की ऊंचाई उस दंड के संगत दिन में कमीजों की बिक्री की संख्या इंगित करती है। अब दंड आरेख का अर्थ बताना, चलिए ये भी पढ़ लेते हैं। किसी दिए गए दंड आरेख का अर्थ बताने से तात्पर्य इसके निष्कर्ष निकालने से होता है। जैसे कि चित्र चार के दंड आरेख से निम्नलिखित निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं कि दंड आरेख किसी सप्ताह में सोमवार से शनिवार तक बिक्री किए गए कमीजों की संख्या को बताता है। सबसे लंबा दंड अधिकतम बेची गई कमीजों की संख्या को दर्शाता है। सबसे छोटा दंड पंद्रह के संगत है। किसी विशेष दिन बेची गई कमीजों की संख्या कितनी है? इस प्रकार दंड आरेख दिए गए आंकड़ों को सरलता से समझने में सहायक होते हैं और केवल आरेख देखकर ही निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। ये पिक्टोग्राफ का ही एक दूसरा रूप है बच्चों, चूँकि पिक्टोग्राफ में पिक्चर्स बनाने पड़ते थे तो उसमें ज्यादा मेहनत लगती थी, इस वजह से इस ग्राफ को हमने अडॉप्ट किया। इसको भी देखकर हम केवल बता सकते हैं काफी चीजें और इसको बनाना थोड़ा इजी है। अब देखिए बच्चों, अभ्यास फोर डी इसको हम सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इसमें हमारे टोटल केवल दो प्रश्न हैं बच्चों और इन दोनों प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।